lappu sa Sachin वाला कथन इन दिनों सोशल मीडिया के मीम से निकलकर लोगों की जुबान पर चढ़ गया है। ये कहने वाली महिला भी सोशल मीडिया स्टार बन गई है, लेकिन खबर यह है कि सचिन को अनाप शनाप कहने वाली वायरल मिथिलेश भाटी कानूनी झमेलों में फंसने वाली है। सीमा हैदर की तरफ से उन्हें लीगल नोटिस भेजा गया है। वो अपने पति के लिए या होने वाले पति के लिए ये सारे शब्द सुनकर नाराज है। पूरा मामला क्या है, विस्तार से बताते हैं। कुछ दिन पहले पाकिस्तान से सीमा हैदर भारत आई। दावा किया कि वो चार बच्चों को लेकर सरहद पार से भारत सचिन के प्यार में आई है। खबर सनसनी बनी, इंटरनेशनल मामला लोकल हुआ, अड़ोस पड़ोस वालियों ने राय देना शुरू कर दिया। मीडिया वाले भी माइक लेकर उनकी राय जानने पहुंचे कि आखिर सचिन के पड़ोसियों का उनकी प्रेम कहानी पर क्या कहना है। अब जब ये सब हुआ तो ऐसी ही एक बातचीत में वायरल वीडियो में दिखने वाली मिथिलेश ने सचिन को लेकर उल जुलूल बातें की। सचिन की शक्ल, सूरत और शरीर पर टिप्पणियां की। लोगों को उनके शब्द और कीवर्ड से खूब रस मिला, जैसे lappu, jhingur, बोलना आवे ना, खूब मीन बने। लोगों ने अपने आसपास के सचिन नाम के लड़कों को इस पर खूब लपेटा। किसी ने सचिन हटाकर सैलरी शब्द घुसा दिया और अपना दुख जाहिर करने के लिए मीम बना दिए। और सोशल मीडिया ही नहीं, रियल लाइफ में भी जिसे देखो वही सचिन को याद करने लगा। इन्फ्लुएंसर्स ने भी इस कथन पर गाना बना दिया। लेकिन इस हंसी ठिठोली से इतर देखें तो मिथिलेश ने जो बातें कही वो बहुत प्रॉब्लमेटिक थी और वो केवल एक बार कहकर नहीं रुकी। कई मीडिया चैनल्स ने उन्हें इंटरव्यू देने के लिए बुलाया और बाकायदा उसमें उन्होंने jhingur और lappu जैसे शब्दों का असल मतलब लोगों को समझाया।
Jhingur का मतलब अब जैसे बारिशों का सावन का महीना है तो ज़्यादा दिन तक अगर कोई कपड़ा रखा रहता तो उसमें कॉकरोच टाइप पड़ जाते हैं, सफ़ेद सफ़ेद jhingur तो वो होते हैं। और lappu, lappu नॉर्मल सी बात है, वो लड़का बोल तो पाता नहीं है। lappu का मतलब होता है जो बंदा बोल नहीं सकता, जवाब नहीं दे सकता किसी बात का।
खैर, अब अपडेट ये है कि इस कथन से नाराज होकर सीमा हैदर ने मिथिलेश को नोटिस भिजवाया है। सीमा के वकील AP Singh ने कहा कि उन्होंने लीगल नोटिस भेज दिया है। इस पर मिथिलेश का भी जवाब आया। उन्होंने कहा कि अब तक उन्हें कोई नोटिस नहीं मिला। यूपी तक से बात करते हुए उन्होंने कहा उन्हें किसी का डर नहीं है, उन्हें किसी से डर नहीं लगता, वो सब तरीके से तैयार हैं और जब नोटिस मिलेगा तब आगे का जवाब देगी। मिथिलेश भाटी के वकील रजनीश यादव ने बताया अभी तक किसी भी तरीके का कोई नोटिस नहीं मिला है। AP Singh द्वारा भेजा हुआ नोटिस उन तक नहीं पहुंचा और अगर lappu और jhingur वाले शब्दों की बात करें तो इसमें किसी भी तरीके की कोई मानहानि वाली बात नहीं की गई है। ग्रामीण इलाके में बोलचाल में इस तरीके के शब्द प्रयोग किए जाते हैं। रजनीश यादव ने बताया कि अगर AP Singh द्वारा कोई भी नोटिस आता है तो वो उसका पूरे तरीके से जवाब देंगे। अब ये मानहानि का मामला है या नहीं है ये तो आने वाला वक्त बताएगा। वैसे आप क्या सोचते हैं इस पर, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मेरा नाम है सोनल। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।